मित्रों आप सबका इस्वर गार्डनिंग में एक बर पुना स्वागत है आज काफी दुनों बाद एक वीडियो बना रहे हैं वो भी डहलिया पर यह डहलिया का पौधा आप देख रहे हैं जो यह हमने गमले में लगाया हुआ है इस पौधे की हाई एक फिट है और देखिए कैसे बढ़ता फूल के लिए है इस पौधे को लगाने के लिए हमने कैसे मिट्टी का चैन किया है उसके बारे में आपको बताते हैं और सब पहले आपको उसकी मिट्टी हम दिखा देते हैं हुआ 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 है हुआ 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 है आप इस मिट्टी में हमने एक फाग पर मी कमपोस्ट एक भाग मिट्टी और देड़ भाग धान की भोशी लिया हुआ हुआ जो पौधा हम खई कर नर्सरी से लाये थे पाली थीन में था हुमें काफी मिट्टी लगी हुई थी पाली थीन फाड़ने के बाद हमने ऊपर से तीन अंगुल मिट्टी छोड़कर नीचे की सारी मिट्टी को निकाल दिया था और निकालने के बाद फिर हमने इस गमले में उसे लगाए था इसमें पानी नहीं रुपता है अब पानी डाल देते हैं दो मेंट कंदा सार पानी इसका बाहर निकल जाता है तो यह नमी राती है हां तो इसी दिक्कत यह है इसमें पानी तो आपको शुबे साम देरा पढ़ेगा लेकिन अच्छा पूल पाने के लिए कुछ करने के लिए कुछ तो खोना ही पड़ता है इसलिए पानी तो देना ही पड़ेगा आपको बागा इसके अलावा भी कई प्योड लगाई हुए है लेखिए अभी कली है इसमें इस तरह के मिट्टी में लगाने से एक फायदा यह होगा कि बरसात में यह बल्ब को बचाए जा सकता है और यह बल्ब बच जाते हैं तो अगले वर्स के लिए इन फूलों को राप्त करने में आसानी होगी उनकी कल में लगादी जाएंगी वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवादा यह बल्ब